Technical jugaad Hindi channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। अगर आप ऐसे ही इसको चेक करोगे फ्रेंड तो अगर आपकी एलईडी खराब होगी तब भी इसके अंदर करंट दिखाएगा, नहीं खराब होगी तब भी दिखाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा फ्रेंड, सबसे पहले हमको यहाँ से ये जो हमारी एलईडी है ये यहाँ से आपको इसको एक एलईडी को यहाँ से स्टार्टिंग से आपको हटाना पड़ेगा। ये देखिए, तो ये देखिए फ्रेंड, इस वाले पॉइंट पे हमारा फेस आ रहा है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारे टेस्टर में एलईडी जल रही है और इस पॉइंट पे हमारे न्यूट्रल आ रहे हैं जिसमें कोई भी एलईडी नहीं जल रही। आपको पूरी कोशिश कर रहा हूँ दिखाने की। ये देखिए मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है, तो यहाँ तक सप्लाई आ रही है। उसके बाद और इसको हम ऐसे लगा के देखते हैं कि अब हमारी एलईडी काम कर रही है कि नहीं कर रही। Hello everyone, welcome back my youtube channel technical Jugaad Hindi में आपका एक बार फिर से स्वागत है फ्रेंड। मेरा नाम है राज और आज की वीडियो के अंदर फ्रेंड जैसे कि आपको पता ही है कि दिवाली के दो तीन दिन पहले ही हम इस तरह की लाइटें अपने घर में लगाने लगते हैं फ्रेंड सजावट के लिए। तो ऐसे में होता क्या है फ्रेंड कि जब भी हम अपनी पुरानी लाइटों को यूज करने के लिए निकालते हैं तो उसमें हमें काफ़ी सारी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। जैसे कि सबसे ज़्यादा लोगों ने कमेंट करके बोला कि सर हमारी डिम लाइट की प्रॉब्लम है। काफ़ी सारे लोगों ने बोला सर हमारी आधी लाइट जल रही है। कुछ लोगों ने बोला कि सर हमारी ये जो लाइट है सारी की सारी बंद हो गई है, तो हम किस तरीके से उसको चेक करें। तो देखिए फ्रेंड, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको सब कुछ स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आपको क्या क्या चीजें पहले करके देखनी है, उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है। आपको पता चल जाए फ्रेंड कि हमारी एक्चुअल में प्रॉब्लम कहाँ है और उस प्रॉब्लम को हम जल्दी से रिपेयर कर पाए। तो सब कुछ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा फ्रेंड। तो वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज फ्रेंड आप वीडियो को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज्यादा समय न गवाते हुए वीडियो को कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, मेरे पास इस तरह की एक ब्लू कलर की ये सीरीज लाइट है। अब इसके अंदर क्या होता है फ्रेंड कि जो इसके अंदर कनेक्शन होते हैं वो हमारे सारे सीरीज के अंदर होते हैं। अब सीरीज के अंदर कनेक्शन होने का सबसे बड़ा नुकसान यही होता है फ्रेंड कि अगर इनमें से आपकी एक भी एलईडी फ्यूज हो जाती है या फिर आपकी वायर खराब हो जाती है बीच में से कहीं से भी, तो बाकी की सारी लाइटें आपकी बंद हो जाएंगी। तो ये इसके अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है जब हम सीरीज कनेक्शन करते हैं किसी भी सर्किट के अंदर, तो वहां पे अगर बीच में से एक भी लाइन आपकी ब्रेक होगी तो बाकी की चीजें आपकी सही रहेंगी, तब भी वो चीजें काम नहीं करेंगी। तो ऐसी प्रॉब्लम हमारी इस राइस लाइट के अंदर होगी है।
तो देखिए फ्रेंड, अगर आपकी डिम लाइट की प्रॉब्लम है या आधी लाइट जलने की प्रॉब्लम है या पूरी की पूरी लाइटें बंद हो गई है जैसे कि इसके अंदर है, तो आप इस तरीके से सबसे पहले चेक करें। सबसे पहले आपको क्या चेक करना है, मैं एक बार आपको सप्लाई दे के दिखा रहा हूँ इसके अंदर की प्रॉब्लम क्या है। तो देखिए मैं इसको जब यहाँ से सप्लाई दे रहा हूँ फ्रेंड बोर्ड से, तो यहाँ पे इसकी एक भी एलईडी काम नहीं कर रही है। तो, तो सबसे पहले फ्रेंड आपको क्या चेक करना है, सबसे पहले हम अपनी राइस लेडी के अंदर इसकी वायर को अच्छे से चेक करेंगे कि हमारी वायर वगैरह कहीं से कट तो नहीं गई है, जल तो नहीं गई है। तो कई बार क्या होता है फ्रेंड कि जैसे हम एक दो साल इसको यूज कर लेते हैं तो उसके बाद इनकी जो वायर है ये खराब हो जाती है या अंदर से सड़ जाती है, गल जाती है। तो ऐसे में हमें सबसे पहले अपनी वायर को अच्छे से एक एक करके इस तरीके से चेक करना है। ये देखिए इस तरीके से आप चेक करोगे फ्रेंड, इस तरीके से एक एक एलईडी के अंदर ऐसे वायर को थोड़ा सा खींच के आप देखोगे, यहाँ से एक एक वायर को अच्छे से देखना है, कोई वायर कटी तो नहीं है। इस तरीके से हल्का सा आप जोर लगा के देखोगे। कई बार क्या होता है फ्रेंड, यहाँ से इसका जो एलईडी के अंदर से कनेक्शन हट जाता है, तार अंदर ऐसे लगा रहता है। तो इस तरीके से आप थोड़ा सा हल्का हल्का खींच के देखोगे, ज्यादा जोर नहीं लगाना और आपको वायर को भी अच्छे तरीके से चेक कर लेना। इस तरीके से फ्रेंड मैंने शुरू से एंड तक इसको अच्छे से चेक कर लिया इसकी वायर को, तो हमें वहां पे तो कोई प्रॉब्लम नहीं मिली। तो सबसे पहले आपको भी ये चीजें ट्राई करनी है। उसके बाद देखिए फ्रेंड हम नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, यहाँ पे तो हमें वायर वगैरह बिल्कुल ओके है, कुछ भी नहीं मिला। अब उसके बाद फ्रेंड हमें इसको एक एक एलईडी को चेक करना है। तो जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया फ्रेंड कि अगर इसके अंदर हमारी एक एलईडी भी फ्यूज हो जाती है तो हमारी सारी एलईडी काम नहीं करेंगी। उस लाइन में जितनी भी एलईडी होगी, पाँच, दस, पचास, साठ, जितनी भी एलईडी होंगी सारी की सारी बंद हो जाएंगी। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड कोई ना कोई हमारी एलईडी खराब है इस राइस लाइट के अंदर, क्योंकि वायर वगैरह तो बिल्कुल ओके है, हमने देख ही लिया है। तो अब इस खराब एलईडी को हम किस तरीके से चेक करें फ्रेंड कि कौन सी एलईडी हमारी खराब है कौन सी सही है, क्योंकि इसको चेक करने के लिए फ्रेंड अगर हम नॉर्मल टेस्टर से इसको चेक करेंगे तो ये देखिए हमारे पास जो टेस्टर है इससे हम इसको चेक करेंगे तो ये तो इसके अंदर ही नहीं जाएगा, या तो हम सारी को काट काट के उसको देखें तो काफी टाइम भी लग जाएगा, फिर वो इसका सारा नक्शा ही बिगड़ जाएगा फ्रेंड, उस हिसाब से आप करोगे। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड मैंने ये बनाया है एक टेस्टिंग डिवाइस इस टाइप की एलईडी को चेक करने के लिए। यहाँ पे देखिए फ्रेंड मैंने कुछ नहीं, ये मेरे पास एक टेस्टर है और इस टेस्टर को मैंने यहाँ पे एक सुई जो आती है अपनी, कोई भी आप सुई ले सकते हो कपड़े सिलने वाली, तो वहां पे इसको मैंने यहाँ लगा के यहाँ पे टेप लगा दिया ताकि ये हमारी यहाँ से हिले डोले ना। तो इस तरीके से आपको भी एक टेस्टर लेना है फ्रेंड, कोई भी टेस्टर ले सकते हो, सस्ते महंगे वाला कोई भी टेस्टर आपको चलेगा। इसके अंदर बस आपको ऐसे सिरिंज लगा देनी है पतली वाली। अब तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड किस तरीके से हमें इसका यूज करना है, एक बार मैं आपको दिखाना चाहूंगा। तो इस तरीके से हमें क्या करना है, अपनी सिरिंज को इस तरीके से अंदर डाल देना है। ये देखिए अंदर की तरफ चला जाएगा और यहाँ पे जो हमारे एलईडी की लेग निकली हुई है उसके साथ टच हो जाएगा। तो इससे हमें पता चल जाएगा अगर यहाँ पे करंट होगा तो हमें यहाँ पे शो कर देगा फ्रेंड। तो इसी तरीके से आपको एक एक एलईडी को चेक करना है, लेकिन आपको ऐसे नॉर्मली नहीं है फ्रेंड कि आप ऐसे ही इसको लगा दोगे, क्योंकि अगर आप ऐसे ही इसको चेक करोगे फ्रेंड तो अगर आपकी एलईडी खराब होगी तब भी इसके अंदर करंट दिखाएगा, नहीं खराब होगी तब भी दिखाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा फ्रेंड, सबसे पहले हमको यहाँ से ये जो हमारी एलईडी है ये यहाँ से आपको इसको एक एलईडी को यहाँ से स्टार्टिंग से आपको हटाना पड़ेगा। ये देखिए मैं आपको दिखाना चाहूंगा इस तरीके से, आप देख लो फ्रेंड, अच्छे से समझ के इस चीज को करो तभी ये चीजें आपकी हो पाएंगी रिपेयर। तो ये देखिए यहाँ से हमारी ये वायर स्टार्टिंग वायर है, तो यहाँ से जो हमारी पहली एलईडी है फ्रेंड, यहाँ से आप देखोगे दो वायर है और यहाँ से फिर ये तीन वायर चली गई है। तो हमें सिंपली यहाँ से इस एलईडी को ऐसे तोड़ना पड़ेगा। तो हम इस तरीके से इसको कट कर लेते हैं। एक बार मैं इसको यहाँ से कट कर लेता हूँ फ्रेंड। ये देखिए इस तरीके से आपको कट करना है। अब कट करने के बाद फ्रेंड आपको क्या देखना है अपनी इस राइस लेडी के अंदर कि कौन सी वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी हुई है। तो हम जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं फ्रेंड, ये जो वायर है इसके अंदर हमारी एलईडी लगी हुई है और इसको थोड़ा सा और पीछे तक देख लो कि किसी और वायर के अंदर तो नहीं है एलईडी। तो यहाँ पे फ्रेंड ये जो मेरे पास राइस लाइट है इसके अंदर हमारी एक ही वायर के अंदर एलईडी है। अगर आपके पास दो वायर हो जिसके अंदर एलईडी हो तो आपको दोनों को ऐसे सेम करके ज्वाइंट कर देना है दोनों वायर को एक साथ। तो सिंपली इस तरीके से हम एक वायर को ऐसे छील लेंगे फ्रेंड। इस तरीके से आपको वायर को निकाल लेना है और इस दो वायर को हमें ऐसे ही छोड़ देना है। अब इसके जो कॉर्नर वाली वायर है फ्रेंड उसको भी हमें इसी तरीके से चेक करना है। तो इसकी कॉर्नर वाली जो वायर है उसको भी हम देख लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड बड़ी मुश्किल से इसका आखिरी सिरा मिला है। आपको क्या करना है फ्रेंड, यहाँ से भी इसको एलईडी को ऐसे कट कर देना है। एक तो आपको स्टार्टिंग से कट करना है फ्रेंड, जैसे कि मैंने आप भी आपको दिखाया, और एक ये जो बिल्कुल आखिरी वाला एंड सिरा है यहाँ से भी इसको ऐसे कट करना है। आपको दो एलईडी को तो ऐसे खराब करना ही पड़ेगा इस तरीके से आपको चेक करने के लिए। लेकिन इतनी बड़ी लाइट है फ्रेंड तो दो एलईडी तो कोई बात नहीं है, उसके बाद भी अगर ये ठीक हो जाती है तो अच्छी बात है। और उसके बाद इसको यहाँ से फ्री कर देना है, यहाँ से लाइन काटने के बाद। अब देखिए फ्रेंड हमारा दूसरा काम क्या रहेगा कि ये जो हमारा बोर्ड है इसके अंदर हमें जो ये हमारी एक वायर है जिसके अंदर हमारी एलईडी लगानी है हमें, ये देखिए जो जिसके अंदर हमारी एलईडी लगनी है, स्टार्टिंग वाली मैं बता रहा हूँ, इसके अंदर एक एलईडी लगी हुई है एक ही वायर के अंदर। अगर आपके पास दो वायर है जिसके अंदर एलईडी लगी है तो आपको दोनों को ज्वाइंट कर लेना है। तो यहाँ पे एक ही है मेरे केस में तो मैं एक ही को लगा रहा हूँ। आपको सिंपली इस वायर को ऐसे छील लेना है। तो एक बार मैं वायर को छील लेता हूँ फ्रेंड। और इस तरीके से छीलने के बाद फ्रेंड, क्योंकि ये इसके अंदर इस तरीके से लगाऊंगा तो मैं हिलता डुलता रहेगा, तो सिंपली हम इस प्लग को इसके अंदर लगा देंगे। तो सबसे पहले आपको चेक करना है अपने बोर्ड के अंदर कि आपके बोर्ड में न्यूट्रल और फेस कौन से पॉइंट पे आ रहा है। तो हम यहाँ पे पहले चेक कर लेते हैं कि फेस कौन से पॉइंट में आ रहा है और न्यूट्रल कौन से पॉइंट पे आ रहा है। तो देखिए फ्रेंड इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो ये देखिए फ्रेंड इस वाले पॉइंट पे हमारा फेस आ रहा है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारे टेस्टर में एलईडी जल रही है और इस पॉइंट पे हमारे न्यूट्रल आ रहे हैं जिसमें कोई भी एलईडी नहीं जल रही। तो सिंपली हमें इसी वाले पॉइंट पे इस वायर को जोड़ना है फेस वाले पे। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है फ्रेंड, तभी आप इसको अच्छे से चेक कर पाओगे। तो हम क्या करते हैं इसको, ये हमारे इस वाले पॉइंट पे आ रहा है फेस, हम इसको इसी पॉइंट पे लगा देते हैं।
और इसको यहाँ पे मैं इसको डाल रहा हूँ फ्रेंड, और इसके साथ ही लगा रहा हूँ सिंगल वायर को, ताकि यहाँ पे ये हिले डुले ना, क्योंकि मेरे पास बॉडी ऐसा है। इसको लगाने के बाद फ्रेंड अब हमें क्या करना है, इसको चेक करना है। तो देखिए किस तरीके से हम चेक करेंगे। पहले हम यहाँ पे एलईडी को यहाँ पे पहले पॉइंट पे चेक करेंगे। एक चीज और ध्यान रखनी है फ्रेंड कि इस सुई पे आपका हाथ टच नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर आपको यहीं पे करंट लगेगा। तो इस चीज का आपको खास करके ध्यान रखना है। तो देखिए हम किस तरीके से चेक करेंगे। यहाँ पे तरीके से आपको एलईडी को लेना है और सिरिंज को इस तरीके से डालना है। और इस तरीके से जब आप डालोगे फ्रेंड तो यहाँ पे आपको करंट देखना है कि यहाँ पे करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे हमारा करंट आ रहा है, आप देख सकते हो यहाँ पे। और इसी तरीके से फ्रेंड हमें आगे बढ़ते रहना है। तो हमने यहाँ पे देखा तो यहाँ पे वोल्टेज आ रही है। उसके बाद हमें एक एक दो दो राइस लड़ी को ऐसे छोड़ के देखते जाना है कि यहाँ पे वोल्टेज आ रही कि नहीं आ रही। तो इसी तरीके से देखिए हम यहाँ पे अब चेक करेंगे कि इस वाले पॉइंट पे क्या है। तो ये देखिए फ्रेंड यहाँ तक वोल्टेज आ रही है, इसका मतलब यहाँ तक सप्लाई हमारी ओके है। आप देख सकते हो फ्रेंड टेस्टर के अंदर एलईडी जल रही है। ये देखिए मैं आपको पूरी कोशिश कर रहा हूँ दिखाने की। ये देखिए मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे भी वोल्टेज आ रही है। तो ऐसे करके ना आपको सारी एलईडी को चेक करना है। तो एक बार मैं इसको ऐसे चेक कर लेता हूँ फ्रेंड, तो आपको कहीं ना कहीं ऐसा पॉइंट जरूर मिल जाएगा जहाँ पे हमारा करंट आगे पास ना हो रहा हो। तो हम इसी तरीके से इसको चेक करते जाते हैं और देखते हैं कि हमें कहाँ पे सप्लाई नहीं मिल रही है। तो देखिए फ्रेंड मुझे प्रॉब्लम पता चल गई है कि कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है। तो देखिए मैं यहाँ पे जब एलईडी को चेक कर रहा हूँ इसके दोनों पॉइंट पे, तो यहाँ पे फ्रेंड मुझे दोनों पॉइंट पे वोल्टेज नहीं मिल रही है। इस तरीके से ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से जब मैं इसके दोनों सिरे पे ऐसे चेक कर रहा हूँ तो यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं मिल रही। तो इसके जो पीछे वाली एलईडी है फ्रेंड, हमने यहाँ पे चेक करना है, क्योंकि यहाँ से करंट हमारा आगे जा रहा है। तो हम सिंपली अब इसको यहाँ पे चेक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड एक सिरे पे आपको वोल्टेज ऐसे मिलती दिखाई देगी। तो मैं इसको यहाँ पे लगा रहा हूँ, तो यहाँ तक तो वोल्टेज आ रही है। देखिए फ्रेंड यहाँ तक तो वोल्टेज आ रही है, लेकिन इससे आगे हमारी वोल्टेज नहीं जा रही है इस एलईडी पे। ये देखिए इस पे हम चेक कर रहे हैं तो यहाँ पे वोल्टेज मिलनी चाहिए अपने को, तो यहाँ पे वोल्टेज नहीं मिल रही। तो इसका मतलब क्या हुआ फ्रेंड कि ये जो हमारी ये वाली एलईडी है ये हमारी ख़राब हो चुकी है, इसी वजह से हमारी वोल्टेज आगे वाली एलईडी को सप्लाई नहीं हो रही है और जिस वजह से हमारी एलईडी काम नहीं कर रही। तो एक बार मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इसको बंद करता हूँ फ्रेंड, और इस एलईडी को हम तोड़ के यहाँ से निकाल देंगे, या फिर आप सिंपली इस तरीके से इसको कट कर सकते हो जैसी आपकी इच्छा हो। तो मैं क्या करता हूँ, इसको कट ही कर लेता हूँ फ्रेंड। इस तरीके से हम इसको कट करेंगे और कट करके इसको निकाल देते हैं। तो इस तरीके से मैंने कट कर दिया है। कट करने के बाद फ्रेंड अब आपको क्या करना है, इस दोनों वायर को इस तरीके से छीलना है। ये देखिए मैं इसको यहाँ से छील रहा हूँ। इस तरीके से छीलने के बाद आपको इन दोनों वायर को ऐसे ज्वाइंट कर देना है।
देखिए हमने इसको ज्वाइंट कर दिया। और ज्वाइंट करने के बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे टेप मारनी है। इस चीज़ का आपको खास करके ध्यान रखना है। टेप आप ज़रूर मारें फ्रेंड, क्योंकि किसी का भी हाथ लग सकता है इन सब चीज़ों पे, तो आपको ऐसे पता भी लग जाएगा कि आपने कहाँ पे काम किया है, कहाँ तक एलईडी को चेक कर ली है। तो इस तरीके से आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। तो मैं यहाँ पे इस तरीके से टेप मार देता हूँ। तो इस तरीके से फ्रेंड हमने यहाँ पे टेप लगा लिया है। अब उसके बाद फ्रेंड आपको क्या करना है, ये जो हमारी राइस लाइट का आखिरी वाला सिरा था, इसके अंदर जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी है, इस वाले पॉइंट पे आपको करंट को चेक करना है, क्योंकि ये जो हमारे बीच में एलईडी खराब थी जिसकी वजह से हमारी कॉर्नर तक सप्लाई आ ही नहीं पा रही थी। अब देखते हैं अगर यहाँ पे आपको सप्लाई मिल रही है एकदम कॉर्नर पे, तो समझ जाना फ्रेंड कि आपकी ये सारी लाइन ओके हो चुकी है। तो सिंपली इस वायर को हम पहले छील लेते हैं फ्रेंड। तो इसको हम यहाँ से पहले छील लेते हैं। तो मैंने वायर को छील लिया फ्रेंड। अब हम सिंपली यहाँ से इसको सप्लाई को ऑन करते हैं और यहाँ पे चेक करते हैं। ये हमारी वही वायर है फ्रेंड, आखिरी राइस लाइट के आखिरी सिरा है ये हमारा। और यहाँ पे हम चेक करेंगे, अगर यहाँ पे वोल्टेज आ रही है समझो हमारी प्रॉब्लम सोल्व हो गई है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जैसे मैं तार को टच कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो, ये देखिए एक बार मैं आपको दिखाना चाहूंगा। ये जब मैं टच कर रहा हूँ तो यहाँ पे वोल्टेज आ रही है, जबकि अभी तक क्या प्रॉब्लम थी, हमारी एक एलईडी खराब थी फ्रेंड बीच में से, जिसकी वजह से यहाँ तक सप्लाई नहीं आ पा रही थी, जिसकी वजह से ये हमारी राइस लाइट काम नहीं कर रही थी। तो देखिए फ्रेंड अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारी दो वायर थी फ्रेंड, क्योंकि टोटल हमारी एलईडी के अंदर तीन वायर जुड़ी हुई थी, तो हम तीनों वायर को इस तरीके से छील के और इसको आपस में जोड़ देंगे आखिरी वाले कोने में। ये हमारी तीनों वायर एक साथ जुड़ जाएंगी, क्योंकि अब हम इस एलईडी को तो लगा नहीं सकते दोबारा से, तो हमको ऐसे ही तीनों वायर को ऐसे एक साथ जोड़ लेना है। इसको इस तरीके से जोड़ने के बाद फ्रेंड हम यहाँ पे टेप लगा देंगे। टेप जरूरी है फ्रेंड, इस चीज़ का आपको खास करके ध्यान रखना है। तो मैं एक बार टेप लगा लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो इस तरीके से फ्रेंड ये जो हमारी राइस लाइट का आखिरी सिरा था तो मैंने यहाँ पे जोड़ दिया है। अब आपको क्या करना है फ्रेंड, इसको यहाँ से हटा देना है। इस वायर को हम हटाएंगे। इसके बाद फ्रेंड जब हमने इसको यहाँ से हटाया था तो इसके साथ में दो वायर और बची हुई थी। ये देखिए सिंपल वाली दो वायर हमारे पास है और एक वायर ये है। तो इस दो वायर को हम एक साथ जोड़ लेंगे फ्रेंड। ये देखिए इस तरीके से आपको एक साथ यहाँ पे जोड़ देना है। ये देखिए इसी तरीके से फ्रेंड अगर आपकी राइस लाइट के अंदर दो वायर के अंदर एलईडी लगी होती तो उन दो वायर को भी आप इसी तरीके से जोड़ते और इसी तरीके से चेक करते। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड इसको मैंने यहाँ पे जोड़ लिया है और एक वायर हमारी जो ये वाली फेस वाली थी ये हो गई। अब ये हमारे पास टोटल दो वायर हो गई है फ्रेंड। तो इसको अब हम सप्लाई दे के चेक करेंगे फ्रेंड कि ये हमारी एलईडी काम करेगी कि नहीं करेगी। तो इसको हम ऐसे ही सिंपली चेक कर लेंगे। तो मैं सप्लाई को ऑन करता हूँ फ्रेंड और इसको हम ऐसे लगा के देखते हैं कि अब हमारी एलईडी काम कर रही है कि नहीं कर रही। तो आप देख सकते हो फ्रेंड कि हमारी सारी की सारी एलईडी काम करना स्टार्ट हो गई है। देखिए इस तरीके से मैं लगा के आपको दिखा रहा हूँ। ये लाइट को मैं एक बार बंद कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड कि हमारी सारी की सारी राइस लाइटें इसके अंदर जितनी भी एलईडी लगी हुई है सारी की सारी काम कर रही हैं। ये ब्लिंकिंग इसलिए कर रही है फ्रेंड कि यहाँ से ये तार हिल रही है। ये देखिए तो बिल्कुल अच्छे तरीके से सारी लाइटें काम कर रही हैं फ्रेंड, कोई भी दिक्कत इसके अंदर नहीं है। तो एक बार मैं लाइट को ऑन कर लेता हूँ फ्रेंड। तो इस तरीके से फ्रेंड आपको अपनी किसी भी राइस लाइट को ऐसे ही रिपेयर करना है, आपको इस तरीके से टेस्टिंग डिवाइस का यूज करना है। अब इस टेस्टिंग डिवाइस को यूज करने के लिए जैसे कि मैंने आपको बता दिया है कि सबसे पहले आपकी जो स्टार्टिंग की एलईडी लगी है वहां से वायर को हटा के जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी है उस वायर को फेस में लगाना है और आपको ऐसे टेस्टर से चेक कर लेना है कि फेस कौन से पॉइंट पे आ रहा है। कुछ लोग पूछते हैं सर ये फेस क्या होता है, न्यूट्रल क्या होता है। तो जब आप टेस्टर से ऐसे चेक करोगे भाई तो उसके अंदर जिस भी पॉइंट के अंदर आपकी ये टेस्टर के अंदर एलईडी जले तो वो समझ जाना ये हमारा फेस वाला पॉइंट है और इसके साथ वाले पॉइंट पे आप लगाओगे तो कोई भी एलईडी काम नहीं करेगी। आप देख लो इसके अंदर कुछ भी काम नहीं कर रहा, इस वाले पॉइंट पे हमारा काम कर रहा है, लाइट आ रही है, तो ये हमारा फेस वाला पॉइंट है। तो जिस वायर के अंदर एलईडी लगी है खाली एक वायर को आपको यहाँ पे लगाना है और लास्ट में से भी आपकी जो लास्ट वाली वायर है वहां से भी आपको वायर को कट करके फिर चेक करना है। तो इस तरीके से जब आप चेक करोगे फिर आपको एक एक एलईडी के अंदर वोल्टेज चेक करनी है। जहां से आपको वोल्टेज ना मिले फ्रेंड उसके पीछे वाले एलईडी को आपको डाउट करना है और उसको निकाल के आपस में जोड़ देना है। तो इस तरीके से फ्रेंड आप अपनी किसी भी राइस लाइट को रिपेयर कर सकते हो। जो डीसी वाली राइस लाइट होती है फ्रेंड जिसके अंदर ये डिब्बी लगी होती है, इसका तरीका थोड़ा सा अलग है रिपेयरिंग करने का। तो इसके ऊपर भी मैं जल्दी ही वीडियो बना दूंगा। अगर आपके पास इस टाइप की लाइट है जिसके अंदर ऐसी डिब्बी लगी है तो इसको थोड़ा सा अलग तरीके से हमें रिपेयर करना पड़ेगा। तरीका तो लगभग सेम ही है, थोड़ा सा इसके अंदर चेंजेस करना पड़ेगा। वो चेंजेस क्या है फ्रेंड मैं आगे आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा, जो हमारी आगे आने वाली वीडियो होगी। लेकिन अगर आपके पास इस टाइप की लाइट है जिसके अंदर कोई भी बॉक्स नहीं लगा है, ना छोटे वाला ना बड़े वाला, तो आपको इसी तरीके से इसको चेक करना है। तो इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है, सुझाव है, कुछ आप मुझसे पूछना चाहते हो या फिर आप कुछ मुझे बताना चाहते हो फ्रेंड, तो जरूर कमेंट करें। आशा करता हूँ फ्रेंड आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और घंटे के बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें फ्रेंड, ताकि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।